अस्सलाम वालेकुम Pakistan. Population welfare department Punjab की इस पॉडकास्ट की सीरीज़ में आपके मेज़बान आफाक मोकल का सलाम। आज यकम दिसंबर है और आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे कि यकम दिसंबर को एड्स का आलमी दिन मनाया जाता है, जिसका मकसद इस मोहलिक बीमारी के लिए अवेयरनेस क्रिएट करना, इसके साथ साथ अड़तीस मिलियन से ज़ायद दुनिया भर में एच I we के जो इन्फेक्टेड लोग हैं उनके साथ इज़हार यकजहती करना और उसके साथ साथ प्यारे लाखों इंसान जो एच I we या एड्स की वजह से अपनी ज़िंदगियां गंवा चुके हैं उनके साथ उनको याद करना है। तो आज का ये जो पॉडकास्ट है वो एच I we या एड्स की जो अगेंस्ट लड़ी जाने वाली जंग है उसके लिए PWD की तरफ से एक छोटी सी कंट्रीब्यूशन है। इसके लिए हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर नौरीन अनवर ने, जो कि एक family health clinic hospital Jinnah hospital से बिलोंग करती हैं। इसके साथ हैं हिरा आसम साहबा, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और इनका ताल्लुक भी family health clinic Jinnah hospital Lahore से है। तो डॉक्टर साहबा, शुरू करेंगे आपसे कि हम देखते हैं कि ये एक ऐसी बीमारी जो दुनिया भर में वबा की सूरत इख्तियार कर चुकी है। अगर वतन अजीज़ में इस वक्त देखें तो बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जो इसकी लपेट में हैं। अगर हम सादा अल्फाज में इसको डिफ़ाइन करें तो क्या है ये एड्स?
अस्सलाम वालेकुम, thank you so much मुझे इनवाइट करने के लिए। अच्छा, एड्स बेसिकली एक सिवियर फॉर्म ऑफ डिजीज़ है एचआईवी। और एचआईवी क्या है? HIV human immuno deficiency virus है जो कि हमारे निज़ाम दिफा यानी कि इम्यून सिस्टम को अटैक करता है, जिसकी जिसकी वजह से जो है ये बीमारी लाहिक होती है और आप मुख्तलिफ इन्फेक्शंस को प्रोन हो जाते हैं।
ओके
जब आपके इन्फेक्शंस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और ये बीमारी शदीद हो जाती है तो फिर उसको हम एड्स कहते हैं, जो कि एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम है।
ओके, अब आते हम आते हैं कुछ ऐसी मिथ्स की तरफ, क्योंकि हम देखते हैं कि जिस तरह अभी मतलब अगर डॉक्टर साहब अभी बता रही थी कि इसका एक प्रॉपर मेडिकल प्रोसेस है, एक चीज़ का साइंटिफिक प्रोसेस है उसका डेवलप होने का। हिरा साहबा, इसमें देखते हैं बहुत सारी मिथ्स हैं इस डिजीज़ को लेके। अगर चाहे उसकी क्योर की हो, कुछ लोग देसी मतलब अगर रेमेडीज यूज़ कर रहे हैं और बहुत सारी मिथ हैं, तो आप उन कुछ मिथ्स की निशानदही करें जो हमारे मुल्क में आम है और आवाम को उसके बारे में नॉलेज होना ज़रूरी है।
सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ इनवाइट करने के लिए। आ, ये एक यूनिवर्सल बीमारी है। लोगों को लगता है कि ये तो सिर्फ मगरबी ममालिक में चलती है, वहीं पर ही होती है, और ऐसा हालांकि नहीं है पाकिस्तान में, बल्कि इसका रेट ज़्यादा है।
हाँ बिल्कुल, ये तो बहुत कॉमनली आजकल कहा जाता
कुछ सालों में केसेस बहुत ज़्यादा रिपोर्ट होने लग गए हैं और वेस्ट में तो इसकी कमी हो गई है। और दूसरी चीज़ ये कि लोगों को लगता है कि मैं अगर मुझे एड्स हो गया है तो मैंने बस अब अपने आप को अलहदा कर लेना है, मैंने कभी ठीक नहीं हो पाना। ये भी एक मिथ है।
है, लाइफ ख़त्म।
एग्जैक्टली। अगर अभी आपको वायरस जो है, आपको इन्फेक्शन अगर ये डायग्नोज हुआ है और आप थोड़ा ट्रीटमेंट वगैरह स्टार्ट करते हैं, प्रॉपर अपने आप को मैनेज करते हैं, तो आप एक बेहतर लाइफस्टाइल गुजार सकते हैं।
अगर जिस तरह अगर डॉक्टर नौरीन साहब ने बताया कि इसकी स्टेजेस हैं, तो आप अगर फर्स्ट स्टेजेस में क्योर कर लें अपने आप को तो it is
बिल्कुल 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 बिल्कुल, तो आप अपने लाइफ को बेहतर कर सकते हैं।
मिथ्स में मैं ऐड करती जाऊँ, डॉक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इसमें मैं ऐड करती जाऊँ, एड्स अगर किसी को है तो इसके मल्टीपल पार्टनर्स हैं और इसकी सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल ट्रांसमिशन है, यानी कि जिनसी ताल्लुक से ये ट्रांसमिट होता है।
ओके।
तो ऐसा नहीं है, ये हमारे बॉडी फ्लूइड से ट्रांसमिट होता है जो कि इन्फेक्टेड सिरिंजेस से भी हो सकता है। जब आप कोई ब्लड ट्रांसफ्यूजन लेते हैं, अगर उसको उसमें एच आई वी वायरस मौजूद है तो उससे भी हो सकता है, और इसके अलावा ये सीमन से भी ट्रांसमिट होता है। आ, लेकिन ये जो है ये आ, सिर्फ वैसे कांटेक्ट से या हाथ लगाने से या सलाइवा से या यूरिन से या सेम बर्तन इस्तेमाल करने से, सेम जगह पे बैठने से, हाथ लगाने से, छूने से ट्रांसमिट नहीं होता है।
अच्छा, this is a very interesting point. हम सोचते हैं कि किसी को टच करने से एड्स हो सकती है,
एग्जैक्टली, मैं यहाँ यही ऐड करने लगी थी, लोग सेम uh, रूम में रहना पसंद नहीं करते हैं, लोग सेम टॉयलेट यूज़ नहीं करते कि हमें सेम सीट जो है वो यूज़ करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है, ये सलाइवा से यूरिन से नहीं होता, जैसे डॉक्टर नौरीन बता रही हैं, ये सिर्फ ब्लड से मतलब आगे उसकी जाती है चीज़।
यानी कि ये बॉडी फ्लूइड्स का ही एक्सचेंज है। तो तो इसी डिस्कशन को मैं आपके साथ अगर कंटिन्यू करूं कि जिस तरह हम देखते हैं, अब अब हम बात करते हैं थोड़ी मार्जिनलाइजेशन की
बिल्कुल, एक्सचेंज ऑफ बॉडी
जी।
और इसके साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट पे।
बिल्कुल।
अगर डॉक्टर साहब ने कहा कि बॉडी फ्लूइड का एक्सचेंज है, ये इस तरह नहीं कि किसी को टच करने से, हम देखते हैं कि यहाँ कोई हाथ नहीं मिलाता किसी से, इवन अपने बर्तन अलग कर लेते हैं उसके साथ।
बिल्कुल ऐसा ही। हो हो
तो आपके अकॉर्डिंग एक जो पेशेंट है जो पहले ही एक डिजीज से सफ़र कर रहा है, उसके साथ ये हेट्रेड बिहेवियर, उसकी साइकोलॉजिकल हेल्थ पे क्या इफेक्ट पड़ता है इससे?
बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया है आपने। बिल्कुल ऐसा ही है, जब हम एक शख्स को बिल्कुल ही ये कह दें कि तुम अब बीमार हो और घर वाले भी ऐसे ट्रीट कर रहे होते हैं कि उनके साथ टच नहीं करना है, अलग अलग रहो, तो सोचिए उसकी क्या मेंटल हेल्थ होगी। ऐसे लोगों को एंजाइटी, डिप्रेशन, ट्रॉमा, जिस तरह बचपन के ट्रॉमाज होते हैं, किसी हादसे के बाद ट्रॉमा होते हैं, एड्स के बाद भी वो ट्रॉमा वाली फीलिंग आ सकती है और लोग सब्सटेंस अब्यूज़ की तरफ जा सकते हैं, वो कुछ ड्रिंक करना या कोई ड्रग्स लेना भी शुरू कर सकते हैं, बिल्कुल, just to end their life कि भाई मेरे से तो नहीं हो रहा है ये।
और ये तो नॉर्मल केसेस हम देखते हैं आजकल मीडिया में भी रिपोर्ट हो रहे हैं। या
इसके अलावा गिल्ट और शेम बहुत ज़्यादा अटैच्ड है और सोशल आइसोलेशन बहुत ज़्यादा अटैच्ड है। लोगों को लगता है मेरी अपनी गलती है अगर मुझे ये हो गया, लोग मुझसे बात नहीं कर रहे, तो एक undue negative taboo stigma attach हो जाता है। और इसमें एक और चीज़ भी मैं बताती चलूँ, कुछ लोग सब्सटेंस अब्यूज़ की तरफ भी चले जाते हैं कि वो ड्रग्स और उन्होंने कोई सब्सटेंस लेना शुरू कर दिया कि भाई मैं बस छुटकारा पाना चाहता हूँ, मैं हर वक्त
हाँ, दो तीन तो केसेस मैंने भी मतलब पढ़े अभी रिसेंटली रिपोर्ट हुए इस चीज़ को।
कि बस मैं तो गुम रहूँ, रियलिटी से ताल्लुक ही ना रहे मेरा और मुझे ना मिलना पड़े लोगों को। तो ये इतना ज़्यादा इसकी मतलब इम्पैक्ट इतना ज़्यादा है।
ऑब्वियसली आप अगर डॉक्टर हैं, आपके पास पेशेंट आते होंगे, कुछ इससे भी मतलब लिंक होंगे। हाँ। अगर हम एक नॉर्मल लाइफ पाकिस्तान में गुजारते हुए प्रिवेंटिव मेजर्स के तौर पे बात करें तो हमें लाइफ में कौन सी ऐसी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए कि हम वो कम से कम एच आई वी इन्फेक्टेड हों या एड्स का शिकार हों?
देखिए, एक बहुत मशहूर कहावत है कि prevention is always better than cure.
Exactly, <laughs> परहेज इलाज से बेहतर है।
Prevention, बिल्कुल, तो प्रिवेंशन जो है वो किसी भी बीमारी के होने से पहले जो हम इकदाम करते हैं वो बहुत ज़रूरी होते हैं, और एड्स के बारे में ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके सबसे पहले तो जो है ये एक मैं इसमें मिसकंसेप्शन की एक और बात करूँगी कि अगर कोई पार्टनर को एड्स है और फीमेल जो है वो प्रेगनेंसी चाह रही है तो ऐसा सोचा जाता है कि शायद वो कंसीव नहीं कर पाती, बच्चा नहीं ले सकती, तो ऐसा नहीं है। इसमें प्रोफाइलेक्ट्रिक ट्रीटमेंट होता है, उसको एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी दी जाती है, जिसके बाद वो बच्चा कंसीव कर सकती है और चांसेस बढ़ जाते हैं कि बच्चे को एड्स ना हो। उसके अलावा बाद में भी उसको ब्रेस्ट फीडिंग में भी वो एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी कंटिन्यू करनी होती है ताकि बच्चे को ट्रांसमिट ना हो, क्योंकि ये प्लेसेंटा और ब्रेस्ट फीडिंग दोनों से मेडिकली वेरीफाइड है बिल्कुल।
और ये मेडिकली वेरीफाइड बात है।
और इसके बाद बहुत सारे ऐसे कपल्स रिपोर्ट हुए हैं जिन्होंने बिल्कुल फ्री ऑफ एचआईवी वायरस जो है वो बेबीज़ को बर्थ दी है और वो बाद में बच्चे नॉर्मल लाइफ गुजारते हैं।
सुपर।
और इसमें जो प्रिवेंशन की बात है तो इसमें बैरियर मेथड्स हैं, हमारे फैमिली हेल्थ क्लिनिक्स पे कॉन्ट्रासेप्टिव्स मौजूद हैं जो कि इससे हमें बचाते हैं, एस टी I से बचाते हैं, जिसमें कि एड्स भी एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ी बीमारी है, तो उससे ये आपको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। अगर हम उनका इस्तेमाल करें तो हम इससे बच सकते हैं।
ओके मैम, जैसे हम क्योर की और ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं और अभी जो है वो हम देखते हैं कि पॉपुलेशन वेलफेयर का जो डिपार्टमेंट है वो पॉपुलेशन की वेलफेयर के लिए डिफरेंट डोमेन्स में कमिटेड है, उसमें हेल्थ भी आ जाता है।
बिल्कुल।
तो अगर हम एड्स के स्पेसिफिक पेशेंट की बात करें कि उनके लिए क्या फैसिलिटेशन है इनके हेल्थ सेंटर के अंदर पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट के?
जैसा अभी बताया है डॉक्टर साहिबा ने कि हमारे पास बैरियर मेथड्स मौजूद हैं। इसके साथ साथ जैसे अभी हम बता रहे हैं कि हमारे नफ्सियात बैठे हुए हैं इस वक्त फैमिली हेल्थ क्लिनिक्स के अंदर, तो हम लोगों के पास जब मरीज़ आते हैं और हमें पता चलता है कि ये एड्स डायग्नोज्ड है, तो हम फिर एक प्रॉपर थेरेपी चैनल जो है वो उनके साथ अटैम्प्ट करते हैं, जिसको हम कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी कहते हैं, जिसके अंदर स्ट्रेस मैनेजमेंट और yoga, meditation, healthy lifestyle, diet और इसके अलावा रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस और इमेजरी एक्सरसाइजेस।
okay. और ये सर्विसेज उन सेंटर्स में प्रोवाइड की जाती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। इसके अलावा एक बात मैं ज़रूर ऐड करना चाहूँगी कि जितने भी अस्पतालों में हमारे फैमिली हेल्थ क्लिनिक्स हैं, वहाँ पर एड्स का डिपार्टमेंट भी है, हॉस्पिटल का अपना डिपार्टमेंट भी है, तो हम लोग उनके साथ भी लाइजॉन में रहते हैं ताकि मेडिसिन के लिए हम मरीज़ को इधर उधर ख़वार भी ना होने दें और जो एग्जैक्ट जगह है जहाँ से उनको ईजीली मेडिसिन और इलाज मिलेगा, मैं मेडिकली बात करूँ तो वो भी अवेलेबल है।
ओके। ओके।
तो इस तरह PWD और ये आपस में लाइजों के साथ भी काम कर रहे हैं।
जी, तो ये था आज का पॉडकास्ट एड्स के बारे में। एड्स एक ऐसी बीमारी जो वतन अजीज़ में बहुत सारे इलाकों में फैलती जा रही है और एक वबा की सूरत इख्तियार करती जा रही है। ये नहीं है कि इस पर गवर्नमेंट के अदारे एक्टिव नहीं है। जिस तरह हमने देखा कि पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट और इस तरह के बहुत सारे अदारे इस पर काम कर रहे हैं और आपको इस अवेयरनेस कैंपेन में शामिल करने का मकसद भी ये है कि आप इस डिजीज़ की आइडेंटिटीज़ को, आप इसके सिम्टम्स को रिकॉग्नाइज करें, इसके लिए जो प्रिवेंटिव मेजर्स रिकमेंड किए जाते हैं उनको लें। और प्लीज़ इस पॉडकास्ट को जहाँ तक आप अपने प्यारों तक शेयर कर सकते हैं शेयर करें, ताकि सब मिलके इस बीमारी के खिलाफ जंग में कामयाब हो सके। बहुत शुक्रिया।